दोस्तों जो जो एक चाय नहीं पी रहे हैं क्योंकि दोस्तों वहाँ एक जो है जो आ चोटु बहल जो है जो मेहन्द्रा खड़ा रहता हैं वहाँ बहले चुप करेंगे लाक है तो तुरंती जो बभलु भाई इस में से हैडयो याट यह 74 दिन करेंगे पूरे दिन येस और हो ओस जहान लग रही न चलो तो चलो किसी पीली देख देखके निकाली एक पर तो डेक्टर अपने डूटी पर लग दिया है कि छोटी चिकाटी कि लाते हैं दोस्तों तोस्ता टीलर जोड़ के तो दोस्तों ये जो है इन दुन्नों गरों की पिलियों का यह जो है पोठी करने की जगह बन रही है अब तो इसे बढ़े आराम से जोड़ना पड़ेगा इसमें तो दोस्तों देखके तोटा टीलर जो है यहां थाम दिया है एंडे मेंडे खुर पर हो रहे हैं दोस्तों ये चोट लगवा का करने ते लेकिन करवानी पाई इने सिद्धे लेकिन कोई बात नहीं यह ऐसी मजी करेगा अब जोत्तेगा तो दोस्तों फिर जोएसे दोके ही खड़ा कर लेंगे तो बढ़िए हंस का थीलर है दोस्तों यह कभी का तो जो उथे चले रहे हैं फंटानी कर लेति है आसा चल्ड़ी खरीषां जोस्तों घुक्रत कर रही हैं सुपयच़ सुबहए इने भी रोट्रम एखो कव्मच़ बहुए एक लेक्र चार ये ये दो तो पहले के हैं ये ये तीन है और इनके साथ मैं दो और तो चलो जी अराम से लिए देखते हैं करगत तुडूम हो जा तो दोस्तों गहूं बोने के बाद देखेंगे इसका दोने का अभी तो फिर से दोस्तों साधिया चल पड़ी है एक दम से तो बहुत हैं इनके लिए मैं पान न लेका चलूंगा दोस्तों कभी डिल ले होगा बोल्ट यह खूज आए केत में काम नहीं है काम से मतलब यह है दोस्तों समय का इवा हो है फिर जो है गाड़ी से मैं मम्मी उदर से महसी का पेट आ रहे तो एक दो बच्चे हैं तो दोस्तों चलते हैं फटापट वैसे मुसी हमारी हमारे से छोटी है क्योंकि मम्मी के जो साथ चाचा ताओ के जो भाई है साथ या नो भाई हैं तो मम्मी से छोटे भी हैं तो दोस्तों चल पड़ते हैं फटापट दोस्तों चल पड़े हैं खेत में और ये देखें चाचा भी जो है ट्रोली डाल के आ गए हैं मील पसे अभी ये जो है चल रहे हैं भरने के लिए सामान रख रहे हैं इसमें तो दोस् तो घर साथते हुए चक में राउंड लगा दिया है चारो तरफ और दोस्तों पानी चली रहा है अब हलकालका खेतों में जरूर निकालना पड़ेगा और दोस्तों देखें नेपिर फिर कटाई आ गया है बहुत बड़ी हाँ यह देखें बड़ाई सांदर अब दोस्तों ऐस बड़ाई थी तो यह यह भी चल गी है यह देखें यहां फिर एक अग्या होगी है तो यह मोड पर बहुत ज़्याद है कटिंग या जुताई की जरूत नहीं पड़ेगी एक आग्या लगा देंगे फिर दोस्तों इस खाई में भी लगानी है इस खाई में हमने देखा है कि इसमें नमी रहती है खाद की मिट्टी है तो इस खाई पर भी लगा देंगे थोड़ा गरने से बचा के तो इसमें भी फ्री फंड का हो जाएगा और बहुत ज़्याद है घास भी हमें काट नहीं पड़ेगी चलते हैं दोस्तों बीच फैक लेते हैं तो दोस्तों यह देख चीलर से तो दोस्तों खेत की जुटाई जोड़ का देखेंगे जुटाई कितीनी हुई कोई लिस नमस्कार जी और बढ़िया जी गोरी बढ़िया काम कर रही तो आज का आप कामन रहे अच्छा तो दोस्तों यह देखो इसकी हमने बहुत पहले वीडियो डाल ली थी तो य बिल्कुल बिल्कुल चलो दो हांक दो चल दिखाओ इसकी तो दोस्तों यह हैं छोटी घोडि बोल ली जाती हैं छोटी बहुत ही प्यारी चोटा सा तांगा मना लोगी मजे बांदें तो दोस्तों मिंदर्ज भाई जुए गन्ने काट रहा है वो वुँतर ने लग रही है ठेकेदार साथ भी बाव आएंगे तो दोस्तों हम फावडा लेकर चल रहे हैं यहां से बहुते हैं घेहूं दोस्तों मैं जो है इतना यह साइड के यह जो कुत्तों नर्गी दुड़ों ने भट खोद रखें इने बंद करते हुए चल रहा हूं यहां से फिर इसे नाली को रिपेर भी करेंगे सारी को वो तो बाद का काम है पहले घेहूं लेट हो रहे हैं तो दोस्तों बबलु भाई ने एक बार खुला टीलर निकाल के फिर जो है पिच्छे से मैणा छोड़ रखाया आप टीलर पे तो दोस्तों बहुत बढ़ी हाल बन गी है और जो है मोसम भी बहुत अच्छा है धूंप आगी है तो यह देखें बहुत बहुत शांदार दोस्तों वहाँ पापजी भी आ गए हैं और बबल भाई जो है इसमें मिक्स नियोट्रियन डाल रहे हैं दोस्तों थोड़ असा जैसे खेत में नमी कम हो गी थी हलका सा यूरिया भी डाल लेंगे किलो भीगेगा तो इसमें क्या है डाई है पोटास वगएरा जो भी है मिक्स नूट्रियन्ट है माइक्रो आइजया है तो जो है परमानित भीज है तो दोस्तों 303 बोरे हैं डबलू पिशत्तर और 26 नहीं बोरे हैं मिलाके तो बबलु भाई ने जो है समीक आप से चल रहा है कि उस दिन यह दोरे की डोल बान का वो दोरा कर गया था तो यह दोरा रहे गया था इसमें दो चाप निच्छे की तरफ खींच देंगे फटाफट बखी यह हैं साया इतना है आज भी जो है कई जगे जाना है तो अंकित भाई आ गए हैं बुगी लेकर अ अब दोस्तों फाइनली महां से सामने से इसे फिट करते हुए देख्या महां से जो है यहां आ गये हैं तो दोस्तों इस पर साथ के साथ ही मिट्टी लगा दी है बड़ी हकर का बबलु भाई जो भी खाट डाल रहे हैं डाई पोटास यूरिया जो भी फैंक रहे हैं इसमें पर साथ ओग यिज़ा है मैं फटापटी से दोरे को लेकर चलते ह्यां वा या दिखा पर मती यो है इस आपको दिख रहे हो का सामने उच्चा हो रहा है तो यह दो डोशाप जोड़ी फिछ जोड़ी पानी आ जाता है परर दोस्तों मैं बच्छा प्र पणे में पक Τandardा पन तो यहां से जो है दस बारे फूट पर फैंक रहा हुआ फिर दोस्तों यह देखें आप जो है अभी देख लें इसे आग्या तो फिर पता नहीं कहा लीख पड़ जाए तो दोस्तों यह देखें यहां तो पिजस्ट पहिए के निच्चे खोड़ है खोकर सी बना के बहुत दिया था इन्होंने लेकिन आप मिडल सेंटर से यह देखें जहां पहिए चल रहा है इसके बरबर में करीब एक डेड़ फुट की हमारी पटड़ी है तो दोस्तों आग्ये का धेको कसम निखाते क्योंकि अगर इधर से जादे कटती है तो फिर इधर स रहा है अब हमारा जो तीश्री बार का जुणदा दबरा है दोस्तों है निच़्े यह उपर से जो मिट्टी आई दो-तीन साल तक तो यह देखे यह हमारा जुन्डा जो है यह पूरा खूड़ी ऐसे यह देखे यहां पर यह जुन्डे हाई हो है फिर थोड़ा सा चक्रोड कटी सी लगए परक नहीं पड़ता अंगल दो अंगल तो ना देखो पहिंए से बराबर में देखो डेड़ फूट जगा चुट रही तो द पूग्यू नहीं की आ रही है भी हमारी ट्रोली गई नहीं दर यह देखो दोन्नों साइड में बलकि उनके खेट से निक होदा हमने अपने खेट से दो है दोन्नों साइड के गड़े भर दिये लेकिन दोस्तों बात वही है जब दूसरा नहीं मानता तो फिर काटनी पड़ और अगर यह घास अटाके देखेंगे तो इसके जश्ट चारंगल निच्ची देखो यह खूड बूरा है लेकिन यहां देखो आप हमारी साइड में कितनी घास और पठड़ी जो है बचरी है तो दोस्तों बात यही है पहीं यह से इतनी पठड़ी तो चाहिए है क्योंकि बड़े हाडे की ट्रोली रहती थी पहले इनकी भी और हमारी भी और दोस्तों चक्रोड बहुत चोड़ी थी है दोनों साइड में यूकेलिप्टिस के पेड़ ते तो ट्रोली भगी चली जाती लेकिन एक जटका जैसे जादे चक्रोड कटी तो पहियां किधर भी रपड़ पहिए जाता था लेकिन दोस्तों फिर भी देखो हमारा तीन साल में खेती रही था लेकिन दोस्तों इस बार जो है हम जादे चक रोड़ पर इसलिए ध्यान नहीं दे रहें चुटरी है ठीक है फायदा ही है प्लत खेत में पैदावार बहुत अच्छी हुई तो दोस्तों जब से हमने ग्यंदे खूंदने हैं पानी घूंदने पड़ेगा निए रेक्रभी से और एक सबसे खास बात बबलु भाई जो है पहली बार आज बीज जो है बखेर रहे हैं दवाई और दोस्तों इसमें जो है 303 बभलु भाई ने अपनी पसंद से बोया है तो मैं तो 226 का डबलु पिछप्तर का दिवाना था तो बभलु भाई जैसे पहले बार नमस्कार नमस्कार जी तो भी आप पहले जैसे मतलब कभी बीजनी बखेरा एक आज चूठकी फेंगा तो मतलब आज कैसे इतना प्रियम जागगा सीकना तो था ही हाँ हाँ तो दोस्तों यह है कि मतलब मैं दोरा कर रहा हूं क्योंकि हम यह पहले करनी पाए दोस्तों आपको पते ही है कि साही इतने दब गशले जाना पड़ता है दोस्तों बहुत जगह आज भी दोस्तों दो जगह है एक जगह मैं जाओंगा जाएंगे और डॉक्टर साब जा रहे हैं उदर से तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं फटा बड़ी यह मिट्टी फैक लूँ क्योंकि इतने मैं मिट्टी फैक हूंगा इतने बबलु भाई का काम होगा फिर खान देंगे ममी की घर पे ही मामा की घर पे ही साधी है तो दोस्तों बहुत बहुत खेत ने मेहनत करवाई लेकिन पैदावार को देखते हुए दोस्तों हमें जोस हमारा कई गुणा बड़िया था जो अब फोन आ गया है डोली दीदी और मोसी आ ली है क्योंकि दोस्तों हमना मुझष अफननेगर के तरफ है मोसी आई है जो एक जन्ने की तरफ से तो तिन नो जो है आँ आ रहे है एक भाई मोटसइद के चलूँगा खेत्तों की तरफ से तो दोस्तों मेरा धोरा यह जो है चारो तरफ कई ट्रक मट्टी लगाई ठेकी दोस्तों देखो कितना भेंग करता है यह जो है कभी बुहेर गन्ने में भी इसमें पाणी नहीं आया धोरे पर डीमक का सर बना था तो दोस्तों लाश्ट ही रह गिया है कि दूस्तों दीदी और मोस्ती गुष्टा कर रही है बबलु भाई न आज बीचार ने बहुत अच्छा करा वीजब बखेर ना सी के लिए तो पापा के बाद में वहीं बखेर रहा था तो डूस्तों कई बार बीच में जब हमारे मांमा जी जिन्दा थे वह भी वखेर दिते जब हम छोटे थे आज आते थे वह फसल बोने के टेम पर उनकी आदस बढ़िया दोस्तों चल रहे हैं बहुत जल्दी दिदी का फोन आ रहा है गुस्सा कर रही है कितने पिछा लिया वह कितने दूर है मोशी नमस्ते दीदी नमस्ते तो दोस्तों यह करीब आधा किलोमेटर चल का आगी है उसके लिए मैं माफी चाहता हूं देखको मैं तो हाथ भी नहीं दोई थे अपने और दोस्तों हम जो है अपना जोटा भगा के लाते थे दीदी कुले जहने और जोटे हम ते छोटे-छोटे से पूरे हरा हम सब जोटे पिजाड दें थे इतना करणा हमारा का तिस नहीं पहादा हुआ है हुआ हँआ